दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल PK educator में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूपी स्कॉलरशिप शैक्षिक सत्र 2019-20 को लेकर। पिछले सत्र में जिन छात्रों की स्कॉलरशिप या फीस वापसी नहीं आई थी उन स्टूडेंट्स के लिए खुशखबरी है और उनकी स्कॉलरशिप और फीस वापसी आएगी, कब तक आएगी ये सारी डिटेल आपको इस वीडियो में मिलने वाली है, तो आप वीडियो पर अंत तक बने रहिएगा। और उससे पहले यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करिए यूपी स्कॉलरशिप, नेशनल स्कॉलरशिप से जुड़ी पल पल की अपडेट पाने के लिए। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों ये न्यूज़ है आपके सामने, यूपी कोरोना के कारण फंस गई 2 लाख छात्रों की स्कॉलरशिप। आप डेट भी यहाँ पर देख सकते हैं 20 अगस्त की। ये हिंदुस्तान की प्रयागराज से न्यूज़ है, ठीक है। पूरी देखिए बात क्या है कि कोरोना संक्रमण ने तमाम योजनाओं को पीछे ठेल दिया है। इसमें सबसे महत्वपूर्ण योजनाओं में छात्रवृत्ति योजना है। इस साल अब तक छात्रों के खाते में छात्रवृत्ति का पैसा नहीं गया है। तमाम विभागों की प्रक्रिया भी नहीं शुरू हुई है, जबकि कुछ विभागों ने ऑनलाइन आवेदन को शुरू कराया है। इस बार छात्रवृत्ति के लिए प्रदेश सरकार ने बजट तो जारी किया है, लेकिन बजट विभागों के खाते में जाने के लिए वित्त आयोग की अनुमति की ज़रूरत है। अब तक आयोग से अनुमति नहीं मिली है। इसके साथ ही सभी विभाग और शिक्षण संस्थानों के ज़्यादातर लोग भी इस वक्त कोरोना संक्रमण के प्रसार को रोकने में ही लगे हैं। बात करेंगे जो पिछले सत्र की यानी 2019 की जिनकी स्कॉलरशिप और फीस वापसी नहीं आई थी वो कब तक आएगी, इसी वीडियो में अंत तक बात करने वाले हैं। उसकी न्यूज़ है इसी वीडियो में लास्ट में आपको मिलेगी, ठीक है। तो आप वीडियो पर अंत तक जरूर बने रहिएगा, ठीक है। छात्रवृत्ति का जो काम अप्रैल और मई में शुरू होना चाहिए था वो अब तक शुरू नहीं हो सका है। पिछले साल समाज कल्याण विभाग से प्री मैट्रिक में सभी वर्गों के लिए 30,551 छात्रों का लक्ष्य था। इसके सापेक्ष 28,404 लाभार्थियों के आवेदन स्वीकृत हुए थे। ऐसे ही इंटर में सभी वर्गों के लिए कुल 28,459 के लक्ष्य के सापेक्ष 24,942 आवेदन स्वीकृत हुए और 22,787 लाभार्थियों के खाते में छात्रवृत्ति की राशि गई थी। स्नातक कक्षाओं के लिए कुल 1,03,596 का लक्ष्य था, जिसके सापेक्ष 94,886 आवेदन स्वीकृत हुए और उनमें भी सभी छात्रों की स्कॉलरशिप और फीस वापसी नहीं मिली, केवल 78,382 लाभार्थियों के खाते में गई थी। इस साल अब तक आवेदन शुरू नहीं हो सका है। ऐसे ही अल्पसंख्यक कल्याण विभाग की ओर से 2 छात्रवृत्ति दी जाती हैं, एक केंद्र सरकार की योजना के तहत और एक राज्य सरकार की योजना के तहत। गत वर्ष केंद्र और राज्य की योजना में लगभग 19-19 हजार लाभार्थियों को छात्रवृत्ति का लाभ दिया गया था। जिला अल्पसंख्यक कल्याण अधिकारी SP Tiwari का कहना है कि संस्थाओं को आवेदन के लिए कहा गया है, ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुका है। दोस्तों आवेदन जरूर शुरू हो चुका है, लेकिन केवल उसमें रजिस्ट्रेशन हो रहा है, लॉगिन अभी भी नहीं हो रहा है, पूरा फॉर्म फिल नहीं हो रहा है।
तो देखिए एक न्यूज़ ये कि 2 अक्टूबर को होगा छात्रवृत्ति दिवस। छात्रों को छात्रवृत्ति योजना का लाभ दिलाने के लिए 2 अक्टूबर को छात्रवृत्ति दिवस मनाया जाएगा। इस क्रम में सभी शिक्षण संस्थाओं से नवीनीकरण यानी रिन्यूअल के लिए कहा गया है। संस्थाओं की ओर से स्वीकृत आवेदन आने के बाद आगे की कार्रवाई होगी। देखिए पेच कहाँ फंसा है तो इसकी बात करते हैं, यही पर बात करेंगे कि 2019 की स्कॉलरशिप कब तक आएगी, उसी की न्यूज़ है ये कि छात्रवृत्ति योजना में अलग अलग पेच हैं। एक तो वित्त आयोग की अनुमति का मामला है, साथ ही इस बार छात्रों को प्रमोट करने के लिए बोला गया है। अब तक तमाम जगह पर परिणाम अपलोड करने के काम चल रहे हैं। अधिकारियों का कहना है कि जब सभी संस्थाओं से परिणाम अपलोड होंगे इसके बाद ही अंतिम पात्रों की सूची मिलेगी जिस पर कार्रवाई हो सकती है। तो जब तक सभी यूनिवर्सिटीज़ अपना रिजल्ट अपलोड नहीं कर देती हैं तब तक आप लोगों की पिछले सत्र की जो स्कॉलरशिप है और वो फीस वापसी वो नहीं आ पाएगी। जैसे ही सभी परिणाम अपलोड हो जाएंगे उसके बाद पात्र छात्रों की सूची निकालकर जो भी शेष रहे हैं छात्र उनकी स्कॉलरशिप और फीस वापसी दी जाएगी, ऐसा अधिकारियों का कहना है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें यूपी स्कॉलरशिप की कोई भी खबर सबसे पहले पाने के लिए।